Hello friends, viewers and relatives, welcome to my channel Let's Talk Wise. दोस्तों, आज तक आपने देखा सतयुग और Treta Yuga की जानकारी, थर्ड पार्ट ऑफ युग किसे कहते हैं हमें। अब आज के वीडियो में हम देखेंगे Dvapara yuga और kaliyug की जानकारी। उससे पहले एक बात मैं बताना चाहूँगी दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स सबके साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल सके। अगर वो लोग नए हैं या आप लोग में से कुछ और नए हैं तो ज़रूर उससे सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशंस मिलते रहें। दोस्तों, मेरी हमेशा यही कोशिश रहेगी कि मैं हर एक नए टॉपिक्स पे आपके साथ शेयर करूं, उसके थॉट शेयर करूं ताकि आप उसमें से कुछ नया जान सके। अगर आपको कुछ और नए टॉपिक्स पे जानकारी चाहिए या उस टॉपिक पे मैं आपके साथ चर्चा करूं तो आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए ताकि मैं उस टॉपिक पे आपसे बात कर सकूं। सो दोस्तों, Dvapara yuga में देवताओं के दिव्य वर्ष 2400 थे और आठ लाख चौंसठ हज़ार मानव वर्ष की कालगणना की जाती है। Dvapara yuga की उत्पत्ति कृष्ण भादो माह के कृष्ण पक्ष के तेरस यानी कि त्रयोदशी के गुरुवार के दिन हुई थी। इस युग में धर्म दो पैरों पे खड़ा था। पुराणों के मुताबिक कहा जाता है कि Dvapara yuga में Vishnu जी ने सिर्फ एक अवतार लिया था और वो था Krishna जी का अवतार। Krishna जी जब भी जन्म लिए तभी वासुदेव और देवकी कंस की कोठरी में बंधे हुए थे। उनका जन्म चंद्रवंशी में हुआ और जब भी जब भी वसुदेव ने Krishna को नंद बाबा के यहाँ छोड़ा तभी उनका बचपन नंद बाबा और यशोदा जी के साथ गुजरा। उन्होंने बलराम जी के साथ और उनके सारे दोस्तों के साथ बाल लीलाएं की, गोपियों के साथ लीलाएं की। उनका जन्म कंस को मारने के लिए और जो उनका परम भक्त था श्रीदामा, उसके श्राप को पूर्ण करने के लिए राधा जी और Krishna ने इस भूमि पे अवतार लिया था। राधा जी सूर्यवंश में जन्म हुआ था राजा बृजभान के यहाँ पे। जब भी Krishna जी बड़े हुए और तभी वो हमेशा से धर्म के ओर खड़े रहे। इस युग को धर्म के लिए कई युद्ध हुए और इसलिए इस Dvapara yuga को युद्धों का युग भी कहा जाता है, क्योंकि धीरे-धीरे लूटपाट, राजाओं में बहुत सारे युद्ध हुआ करते थे। नारी का अपमान हुआ, धर्म को कहीं पीछे छोड़ दिया गया। इसलिए जब भी कुरुक्षेत्र जैसा महाबड़ा युद्ध हुआ, तभी श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को गीता ज्ञान दिया, जो आज भी हम सबके लिए उपयोगी है। धर्म के साथ वो हमेशा युधिष्ठिर के साथ रहे और उन्होंने कभी धर्म को छोड़ा नहीं। जिस दिन श्री कृष्ण जी को शाप दिया था गांधारी ने कि यदुवंश की कुल सर्वनाश हो जाएगा, और जिस दिन श्री कृष्ण जी की देहांत हो गई, उस दिन उनके सारे शरीर के अंग जल गए, परंतु उनका हृदय जिंदा रहा और वो आज जगन्नाथपुरी के मंदिर में मूर्ति के अंदर जिंदा है, ऐसा माना जाता है। दोस्तों, जिस दिन कृष्ण जी का देहांत हुआ, उसी समय से Kali Yuga चल पड़ा है। तो ये जो जानकारी थी वो थी Dwapara yuga में, जहाँ सिर्फ कृष्ण जी ने अवतार लिया था विष्णु जी के स्वरूप में। जब भी कृष्ण जी का देहांत हुआ तभी Kali Yuga चल पड़ा था। उस दौरान श्री भगवान बुद्ध का जन्म हुआ ईस्वी सन पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी में क्षत्रिय कुल शाक्य में राजा शुद्धोधन के घर हुआ। उनकी माता का नाम था महामाया, जो भगवान बुद्ध के जन्म के सात दिन बाद गुजर गई और राजा शुद्धोधन ने उनकी बहन यानी कि महामाया की बहन गौतमी से शादी की और भगवान बुद्ध माता गौतमी और शुद्धोधन के साथ बड़े हुए। जब भी वो खेलते थे तभी उनको कोई भी चीज़ों में रुचि नहीं लगती थी और वो सिर्फ ढूंढते रहते थे सवालों को कि क्या मृत्यु है, क्या जीवन है, क्या सत्य है, क्यों वेदनाएं हैं और क्या मुक्ति है। तभी जब भी वो बड़े हुए उनका ब्याह राजकुमारी यशोधरा के साथ किया गया। उनको एक बेटा हुआ जिसका नाम था राहुल। जब भी वो छोटे राहुल छोटे थे तभी उनतीस साल की उम्र में भगवान बुद्ध जी उन दोनों को सोता छोड़ इस खोज में चले गए कि मुक्ति कहाँ है, सत्य कहाँ है और घृणा, राग, द्वेष उसे त्यागना किस तरह है, मन की शांति को किस तरह पाना है। जब भी वो कड़ी तपस्या करने लगे, जंगल में गए, बहुत सालों के बाद तपस्या करने के बाद बोध गया बिहार में जाके बसे और वहाँ तपस्या की। जब भी वो बोध गया वृक्ष के नीचे बैठे थे तभी उन्हें आत्मज्ञान हुआ और तभी वो गौतम सिद्धार्थ से गौतम बुद्ध कहला गए। उन्हें Gautam Buddha ने सारे लोगों के सामने शांति का प्रस्ताव, सत्य, ध्यान और मुक्ति को पाने का रास्ता बताया। उन्होंने हमेशा सिर्फ सत्य का साथ देना और मुक्ति के लिए भाईचारा निभाना, राग द्वेष को दूर रखना, उसके बारे में प्रवचन दिए, लोगों को समझाया। दोस्तों, कलयुग की कालगणना 1200 दिव्य वर्ष देवताओं के और चार लाख बत्तीस हजार मानव वर्ष की की जाती है। कलयुग सबसे छोटा कालखंड माना जाता है। 3102 ईसा पूर्व कलयुग चल पड़ा था कृष्ण जी के देहांत के बारे में। बाद में विष्णु जी का सबसे अंतिम स्वरूप जो इस धरती पे आएगा वो है Kalki स्वरूप, जो इस कलयुग में आएगा और उसके बाद सतयुग की पुनः प्रारंभ हो जाएगा। कलयुग जब भी चल रहा है, मतलब अभी भी चल रहा है, वो प्रथम चरण में है। कलयुग में लोग लूटपाट करते हैं, किसी का मान सम्मान नहीं करते, अपने ही लोग अपने रिश्तेदार माँ बाप से छल कपट करने लगते हैं, नारी का सम्मान नहीं है, उनकी जान को खतरा है, मतलब चारों ओर हम ऐसे न्यूज़ पढ़ते रहते हैं। यही चीज़ कलयुग में बताई गई है पुराणों के मुताबिक कि जहाँ कोई भी सुरक्षित नहीं है, धर्म को कोई मायने नहीं दे रहा है, श्लोक या फिर धर्म के बारे में चर्चा करना लोग कुछ उचित नहीं समझते, सिर्फ अपने मन में जो आता है वही सही है मान के चलने लगते हैं। इसलिए जब भी कलयुग बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जब कलयुग उसके अंतिम चरण में होगा, तभी चंद्रमा, सूर्य, बृहस्पति एक समय पर पुष्य नक्षत्र में होंगे, तभी कलयुग की समाप्ति होगी ईश्वर Kalki द्वारा और पुनः सतयुग प्रस्थापित हो जाएगा। सो दोस्तों, ये थी आज Dvapara yug और kaliyug के बारे में जानकारी। आई होप कि आपको ये सुनने में और जानने में मज़ा आया होगा। और इसी दौरान आज जो फोर्थ पार्ट था, युग किसे कहते हैं, उसके सारे सीरीज़ ख़त्म होते हैं। तो आपको ये चारों पार्ट जो पसंद आए हैं तो प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you very much.